इसी के साथ जानेंगे कि डीएम बनने के लिए आपके पास क्या आवश्यकताएं होनी चाहिए। डीएम बनने के लिए आपको भौतिकी और मानसिक दोनों ही प्रकार से आवश्यकता होती है। यह आपकी संघर्षशीलता, सहनशीलता और टेंशन टॉलरेंस की क्षमता को मापता है। इसी के साथ आपको अच्छे नेतृत्व कौशल की आवश्यकता होती है जो आपको एक समूह का मार्गदर्शन करने में सक्षम बनाती है। अब बात उठती है यहाँ पर कि डीएम और कलेक्टर में बड़ा कौन होता है। ध्यान देने की बात है कि जिला मजिस्ट्रेट को सौंपी गई जिम्मेदारी राज्यों के हिसाब से अलग अलग की होती है। जिला कलेक्टर यानी कि डीसी जिले में राजस्व प्रशासन का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। साथ ही राज्य सरकार जिला मजिस्ट्रेट और जिला कलेक्टर को एक स्थान से दूसरे ट्रांसफर करती रहती है। अब बात कर लेते हैं कि वैकल्पिक विषय आपके पास क्या होते हैं। सबसे पहले आता है कानून। आपको कानून की समझ होनी चाहिए। भौतिकी विज्ञान, दर्शन शास्त्र, जियोलॉजी, समाजशास्त्र, लोक प्रशासन, राजनीति विज्ञान, मेडिकल साइंस प्रबंधन, medical engineering, civil engineering, electrical engineering, अर्थशास्त्र, इतिहास, भूगोल, गणित, इन सभी की जानकारी आपके पास होना बेहद जरूरी है। अब बात करते हैं कि डीएम के प्रारंभिक परीक्षा के लिए सिलेबस क्या होता है। इसमें स्टार्टिंग में दो पेपर्स होते हैं। सबसे पहले पेपर वन का सिलेबस जान लेते हैं। भारतीय इतिहास, सामान्य विज्ञान, भारतीय राजनीति, वर्तमान घटना यानी कि करंट अफेयर्स, सामान्य मुद्दे, भारतीय भूगोल, विश्व भूगोल, सामाजिक विकास, आर्थिक विकास, ये सभी पेपर वन का सिलेबस है। और पेपर सेकंड की बात करें तो संचार कौशल, अंग्रेजी कौशल, अंग्रेजी समझ आपको होनी चाहिए, भाषा कौशल जो उम्मीदवार द्वारा चुना जाता है, निर्णय लेने का कौशल, समस्या सुलझाने की क्षमता, मानसिक क्षमता, बुनियादी संख्या, ये सभी पेपर दो का सिलेबस है। अब मुख्य परीक्षा के लिए सिलेबस जान लें। इसमें चार पेपर दिए जाते हैं, सामान्य अध्ययन वन, सामान्य अध्ययन टू, फिर थ्री और फोर। पहले सामान्य अध्ययन का सिलेबस जान लें। भारतीय विरासत और संस्कृति, भूगोल, ये सभी सामान्य अध्ययन का पहला सिलेबस है। और वहीं दूसरे की बात करें तो संविधान, शासन, सामाजिक न्याय, सामान्य अध्ययन तीसरा, पर्यावरण आपदा प्रबंधन, सामान्य अध्ययन फोर, नैतिकता, अखंडता और योग्यता, ये सभी चारों पेपर के सिलेबस है। अगर हम वैकल्पिक विषय के ऊपर बात करें तो सबसे पहले बात आती है कानून, भौतिकी विज्ञान। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आप डीएम कैसे बन सकते हैं और आपके पास क्या एज लिमिट होनी चाहिए और सब्जेक्ट पढ़ने के लिए कैसी प्रिपरेशन और कौन से सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए, इसकी सैलरी क्या होती है, ऐसी सारी जानकारी इस वीडियो में आप जानेंगे। डीएम बनने के लिए आपको शिक्षण योग्यता की आवश्यकता बेहद ज़रूरी है। आपको किसी मान्यता प्राप्त यानी कि विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री प्राप्त होनी चाहिए। इसके बाद आपको डीएम बनने के लिए विशेष उपाधि और प्रशिक्षण प्राप्त करने की आवश्यकता होती है। इसके बाद आपको डीएम परीक्षा देनी होती है जिसमें आपकी योग्यता मापी जाती है। इसके ही अकॉर्डिंग आप परीक्षा में सफल होते हैं और परीक्षा देने के लिए योग्य माने होते हैं, तो आप डीएम बन सकते हैं। इसके बाद जानते हैं कि करियर आफ्टर यानी कि डीएम की क्वालिफिकेशन क्या होती है। DistrictMagistrate बनने के लिए अभ्यर्थियों का ग्रेजुएशन होना सबसे ज्यादा जरूरी है। upsc एग्जाम के लिए एज लिमिट 21 वर्ष से 32 वर्ष तक के बीच होनी चाहिए। इसमें ओबीसी उम्मीदवारों को 3 और एससी ST category के अभ्यर्थियों को पाँच साल की छूट दी जाती है। डीएम बनने के लिए उम्मीदवारों को यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत होने वाली सीएसई एग्जाम को पास करना जरूरी होता है। यदि आप इस एग्जाम को पास कर लेते हैं तो फिर आप ias अधिकारी बन जाते हैं। ias अधिकारी के कुछ समय बाद आपको पदोन्नति देकर यानी कि डीएम बन जाते हैं। इसी के साथ अब हम इसमें जान लेते हैं कि डीएम की पावर कितनी होती है। आपको बता दें कि डीएम यानी कि DistrictMagistrate जिले स्तर का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है। इसके अंडर में सभी विभाग काम करते हैं और डीएम के पास संबंधित क्षेत्र में विकास के लिए नीतियां बनाने, सरकारी नीतियों के क्रियान्वयन के साथ साथ सभी महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए अधिकारी होते हैं। कितनी होती है डीएम की सैलरी? डीएम को हर महीने लगभग अस्सी हजार रुपए की सैलरी के तौर पर दी जाती है। इसके अलावा उन्हें टीए, डीए, एचआरए समेत कई प्रकार के भत्ते भी दिए जाते हैं। इन सबको लेकर उनकी सैलरी एक लाख से ज्यादा की हो जाती है। इसी के साथ हम आपको बता दें कि यूपीएससी क्लियर करने के बाद डीएम बनने में कितना समय लगता है। अगर आप यूपीएससी क्लियर करने के बाद डीएम बनना चाहते हैं, डीएम बनने के लिए उम्मीदवारों को पहले यूपीएससी सीएसई परीक्षा उत्तीर्ण करनी होती है और साथ ही आपको ias अधिकारी बनना होगा। छह साल तक ias अधिकारी के रूप में सेवा करने के बाद, जिसमें दो साल की प्रशिक्षण अवधि भी शामिल है, एक उम्मीदवार डीएम बनने के लिए पात्र होगा। डीएम बनने के लिए उम्मीदवार को ias अधिकारियों की रैंक सूची में सबसे ऊपर होना चाहिए, तभी आप एक काबिल डीएम बन सकते हैं। ऐसे ही जानकारी के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।